ओम शान्ती आज बावा के 27 तारिक के महावा क्य हैं बावा ने कहा मीठे बच्चे आधा कल्प से माया ने तुम्हें श्रापित किया है अब बाप तुम्हारे सब श्राप मिटा कर वर्सा देने आए हैं तुम श्रीमत पर चलो तुम वर्से के लायक बन जाएंगे प्रश्न है देही अभिमानी बनने का यथार्त रहस्य तुम बचों ने क्या समझा है उत्तर है पुरानी दुनिया से मर कर बाप का बनना अर्थार मर जीवा बनना ही देही अभिमानी बनना है इस पुरानी जुत्ती को भूल बाप समान ऐ शरीरी बन बाप को याद करो यही है देही अभिमानी बनने का यथरत रहस्य गीत है ओम नमो शिवाय ओम शान्ती बच्चों ने गीत सुना एक तरफ है भक्त गोर अंदियारे में दूसरी तरफ है मात पिता के बच्चे जिनकी महिमा सुनी और तुम तो अब सन्मुक बैठे हुए हो कहते भी है शिवाय नमै फिर फट से कह देते हैं तुम मात पिता सबका मात पिता भी ठहरा सबका स्वामी भी ठहरा समझाया गया है जो भी मनुष मात्र है नर अथवा नारी सब है भक्त ब्राइड्स और वह एक है ब्राइड्ग्रूम स्वामी मात पिता बरोबर तुम बच्चों का बाप भी है सजनियों का साजन भी है यह बाते तुम बच्चे ही जानते हो और सब अंधियारे में है तुम अभी सोजरे में हो तुम जानते हो बाप के हम बाप के सन्मुक बैठे है निराकार भगवान सृ पिष्टी कैसे रचे जरूर मात पिता चाहिए इसी लिए बाप कहते हैं मैं इस द्वारा बच्चों को नया जनम देता हूं तुम भी कहते हो हम इस पुरानी दुनिया से मर कर बाप के बने हैं अर्थार्थ देही अभिमानी बने हैं बाप तो सदेव देही अभिमानी ही है वे आकर इस समय देही अभिमानी बनाने का रहस्य समझाते हैं तुम जिनकी महिमा करते थे तमेव माताश पिता उनके सन्मुक बैठे हो भल तुम अपने गाउं में हो तो भी सम्मुक हो बाप आई है बच्चों की सर्विस में पतित पावन बाप जानते हैं कि मुझे ही पतितों को पावन बनाना पड़ता है याद दो उनको ही करते हैं ना पतित पावन आओ अभी तो तुम संगम युग पर हो जानते हो बरोबर हम पतित थे पतितों को पावन करने वाला एक बाप है जिसको कहते हैं शिवाए नमय बच्चे बाप को पुकारते हैं बच्चे सबको प्यारे लगते हैं बच्चों की सेवा में बाप उपस्थित रहते हैं बच्चे पैदा होते हैं तो बाप उन्हों की सर्विस में उपस्थित होते है अभी तुम जानते हो उन द्वारा पावन बन रहे हैं बरोबर वे बिलवेट बाप है ना जिसको आधा कल्प हमने पुकारा है सत्युक्त्रेता में हमने बाप का वर्सा पाया था फिर वे वर्सा गुम हो गया माया रावन का श्राप लग गया हम बिलकुल ही दुखी बन पड़े थे दुनिया में सब दुखी ही दुखी है दुख के पहाड गिरते हैं तब ही बाप कहते हैं हम आते हैं सब पाप आत्मा बन पड़े हैं पाप करने वाले दुखी बन पड़ते हैं बाप आकर के पुन्या आत्मा बनाते हैं वर्सा देते है तुम जानते हो, बरोबर हम फिर से बेहत के बाप से 21 जनमों का वर्सा लेते हैं, माया ने श्रापित कर दिया है, बाप वह श्राप मिटाते हैं, बाप कहते हैं, मुझे याद करो, तो तुम सदा शान्त बन जाएंगे, यहां तो शान्ती हो ना सके, दुख धाम है ना, हम तुमको शान्ती धाम में ले चलते हैं, वहां सुक शान्ती धन आदी सब है, बेहत के बाप से तुम 21 जनमों के लिए जोली भरने आए हो, हर एक को अपने पुर्शार्थ से वर्सा पाना है, जबकी भगवान के बच्चे बने हो, वह है स्वर्ग का रचैता, तो जरूर हम उनके बच्चे हैं, तो जरूर वर्सा मिलना चाहिए, बच्चे ही वर्से की अधिकारी है, बाप कहते हैं, पांच हजार वर्ष पहले तुमको वर्सा दिया था, फिर गवा दिया, अभी संगम युग है, फिर तुमको वर्सा मिल रहा है, यह तुम जानते हो, कि कल्प प पहले स्वदर्षन चकरदारी ब्रामन कुल भूशन बने थे, वही धीरे धीरे आते रहेंगे, दिन प्रती दिन ब्रामन कुल भूशन बनते रहेंगे, बिरादरी बढ़ती रहेगी, ब्रम्हा मुखवन्शावली आप बनते हो, बनाते हैं शिव बाबा, तुम इस समय अहिंसा परमो धरम का बनाते हैं। देवताइं कभी हिंसा नहीं करते। तुम जानते हो हम सो देवता थे। अब फिर से हम बनते हैं। चक्र लगाया। देवता कुल से शत्रिय कुल अथवा वर्ण में आए। शत्रियकुल से वैश्यकुल अत्वावर्ण में आए हम 84 जनमों का चक्र पूरा कर आए हैं अब फिर से बाप आए हैं वर्सा देने श्राप मिटा कर पतित से पावन बनाते हैं यहां सब मनुष्य मात्र श्रापित हुए पड़े हैं बाप आकर श्राप मिटा कर वर्सा देते हैं यह है संगम युग अभी सत्युक तुमसे दूर नहीं है स्वर्ग इतना नजदीक है जितना यह आत्मा का शरीर नजदीक है बहुत नजदीक है मनुष्य स्वर्ग को बहुत दूर समझते हैं परंतु तुम बच्चे अब बहुत नजदीक आए हो पांच हजार वर्ष पहले की बात है जबकी स्वर्ग था आधा कल्प स्वर्ग था फिर आधा कल्प नर्क चला है अभी स्वर्ग सामने खड़ा है बाप कहते हैं सेकेंड में स्वर्ग का राज चलो बरोबर तुम जानते हो हम बाप के बनते हैं तो स्वर्ग के मालिक बनते हैं जैसे बच्चा समझता है हम बाप से वर्षा लेते हैं बाप समझेंगे वारिस पैदा हुआ भल छोटा बच्चा है मुख से कुछ बोल नहीं सकता है परंतु बाप जानते हैं ये वारिस है यह ह बेहद का बाप आत्मा समझती है बरोबर हम बाप के बने और वारिस हो गए बाप भी कहते हैं तुम स्वर्ग के वारिस तो जरूर बन गए परन्तु वर्से में भी बहुत दरजे हैं कोई सोर्य वंशी कोई चंदर वंशी कोई प्रजा में आएंगे मर्तबे तो अलग-अलग हैं बच्चे कहेंगे हम बाप की प्रॉपर्टी के मालिक बनते हैं तुम बच्चे जानते हो हम बेहद बाप के बच्चे हैं हम सारे विश्व के मालिक बनते हैं सिर्फ भारत ही नहीं सारे विश्व के भल भारत में राज्य करते हो परन्तु के मालिक हो वहाँ कोई दूसरा राजा रज करने वाला नहीं रहता तो तुम को कितना नशा रहना चाहिए बेहद का बाप और बेहद के बच्चे अब तुम कितने बच्चे हो तुम कहेंगे हम स्वर्ग की मालिक बन रहे है बाप जैसा मीठा कोई नहीं बाप निशकाम सेवा करते हैं खुद मालिक नहीं बनते बच्चों को बनाते हैं मनुष्य कहते हैं इस दादा ने खुद तो बहुत सुख देखे बुडापे में आकर सन्यास किया तो क्या हुआ शिव बाबा के लिए तो ऐसा नहीं कहेंगे न वे तो कहते हैं मैं तो स्वर्ग का सुख नहीं लेता हूँ मैं तुमको स्वर्ग का मालिक बना कर तुमको स्वर्ग की राजधानी देता हूँ वे राजे लोग खुद राज्य करके फिर राज्य भाग्य देते हैं ये तो कहते हैं लाड़ले बच्चे मैं परमधाम से आया हूँ तुमको राज्य भाग्य देने के लिए मैं राज्य नहीं करता हूँ मुझे इस पतित दुनिया पतित शरीर में आना पड़ता है तुमको पावन बनाने इसमें भी कितने विगन पड़ते हैं श्री कृष्ण नहीं भगाया था शिव बाबा के पास तुम भाग कर आते हो कहेंगे हम बाबा के पास जाते हैं पूरा वर्सा लेने सम्मुख जाकर गोद लेते हैं तुम कहते हो हमने अब इश्वर ये गोद ली है इश्वर से वर्सा पाना है बाप आते हैं पतित दुनिया में इस रावन रूपी दुश्मन से छुडाने ये पांच विकार रूपी रावन ही मनुश का बड़ेते बड़ा दुश्मन है यहां तुमको इस दुश्मन से छुटना है पतित पावन एक ही बाप है जिसको शिवाय नमे कहते हैं सबका साजन अभी तुम सजनियों को गुलगुल बनाकर ले जाते हैं अभी तुम्हारी आत्मा और शरीर दोनों ही पतित हैं मैं तुम्हारी आत्मा को पवित्र बनाता हूँ तो शरीर भी पवित्र मिलेगा फिर तुम सत्युग के महराजा महरानी बनेंगे साजन आकर लायक बनाते हैं जानते हो के माया रावन ने नालायक बनाया था अभी शिव बाबा ब्रह्मा तन से लायक बनाते हैं अगर श्रीमत पर चलते रहेंगे तो श्रीमत है भगवान की मात पिता भी उनको कहते हैं श्री कृष्ण को नहीं कहेंगे अभी तुम बच्चे जानते हो जिसकी वे मैमा करते हैं उनसे हम पढ़ रहे हैं ब्रामन कुल बनता है जरूर फिर दैवी कुल में जाना है जरूर ब्रह्मा मुक से पहले पहले ये ब्रामन चोटी निकलते हैं तुम ब्रामन हो रूहानी पंडे रूहानी सेवा करने वाले बाप कहते हैं मैं तुम्हारा पंडा बन आया हूँ सचे सचे तीरत पर ले जाने तुमको बहुत सहज बात बतलाता हूँ सिर्फ बाप को याद करना है और अपने को आत्मा समझना है तुम्हें कोई भी इविल बाते नहीं सुननी है इविल बाते बहुत नुकसान कारक है इस समय सारी दुनिया में पांच भूतों की प्रवेश्ता है तो इविल ही सुनाएंगे बेहत के बाप की कितनी भारी महिमा है फिर कह देते सर्व्यापी है तुम समझा सकते हो गाते हो पतित पावन आओ फिर सर्व्यापी कहते हो तो सब पावन होने चाहिए सर्व्यापी के जिञान नहीं भारत को नास्तिक कोडी तुल्य बना दिया है बाप तो कहते हैं मैं तुम बच्चों को कलप कलप आकर पतित से पावन बनाकर स्वर्ग का मालिक बनाता हूँ, मैं तुम्हारी सेवा में उपस्थित हूँ, भल कितना भी सहन करना पड़ता है, तो भी सेवा में उपस्थित हूँ, मैं तो जानता हूँ, बच्चे बहुत हैं, कोई श्रीमत पर चलते हैं, कोई नहीं चलते हैं, कोई नहीं ज जानते हैं अथा बच्चे हैं प्रजा पिता ब्रह्मा सो तो जरूर प्रजा का ही बाप होगा क्रियेटर ब्रह्मा द्वारा स्रिष्टी रचते हैं ब्रह्मा द्वारा तुम बच्चों को शिक्षा देता हूं लाडले बच्चे मुझे निरंतर याद करो तो तुम पतित से प खुलता जाएगा पत्थर से पारस बुद्धी बनाने की सेवा करने आया हूं नर्क से स्वर्ग में ले जाता हूं बाप आते ही हैं संगम पर जबकी सारी स्रिष्टी पतित तमों प्रधान जड़ जड़ी भूत बन जाती है एक दो को दुख देने लग पड़ते हैं काम कटारी चला कर एक दो को दुख देते हैं अभी तुम बच्चे जानते हो कि हम बाबा के पास शान्ते धाम में जाएंगे फिर सुख धाम में आएंगे बाप कहते हैं तुम बच्चों को रूहानी नैनों पर बिठा कर स्वीट हॉम ले जाएंगे अब तुम भी पंडे के बच्चे पंडे बनते हो तुमारा नाम भी है शिव शक्ती पांडव सेना हर एक को अपने बाप का परीचे दे बाप के पास जाने का रास्ता बताते हो तुमें खुद भी वर्सा लेना है और औरों को भी देना है देखो मेरट से 22 की पार्टी आई है मेहनत करते हैं हर एक को कोड़ी से हीरे जैसा बनाने की राह बताते हैं गाया भी जाता है भगवान अंदों की लाठी तुम पाप आकर कांटों की दुनिया से फूलों की दुनिया में ले जाते हैं तुम जानते हो असुर से फिर देवता बन रहे हैं हम ही इन वर्णों से चक्र लगा कर आए हैं अब शुद्र से ब्रामन बन फिर सो देवता बनेंगे तुम हो गए स्वदर्शन चक्रधारी ये अलंकार है तुम्हारे परंतु विश्नों को दे दिये हैं क्योंकि तुम्हारा इस्थाई तो ये पाठ रहता नहीं इसलिए देवताओं को ये निशानी दे दी है बाप तो बच्चों पर तरस खाते हैं कहां माया का संग ना लग जाए बाप को याद नहीं करेंगे तो माया जरूर खा जाएगी बावज्जास्ती महनत नहीं देते हैं सिर्फ कहते हैं मुझ बाप को याद करो अपने को आत्मा निश्चे करो यह है रुहानी यात्रा तुम भी यात्रा करो बाप को थोड़े बूलना चाहिए योग अक्षर निकाल दो बाप को याद करना है क्या बाप को तुम भूल चाते हो बाप कहते हैं अशरीरी बन जाओ तुम अशरीरी हो यहां आकर यह शरीर धारन किया है अब फिर शरीर का भान छोड़ो मैं वापिस ले चलूँगा मैं कालों का काल हूँ इस पुरानी देह को भूल मुझे याद करो यह पुरानी जूती है फिर तुमको नया शरीर देंगे पुरानी से ममत्व मिटाओ मैं तुमको साथ ले जाओंगा तो खुश होना चाहिए कि हम जाते हैं पियर घर पांच हजार वर्ष होए हैं हमने शानते धाम को छोड़ा है अब फिर हम जाते हैं यह है दुख धाम बाप आकर बच्चों की सेवा करते हैं आत्मा जो छीची बनी है उनकी जोती जगाते हैं सपूत बच्चे जो होंगे वह कहेंगे हम तो श्री नारायन को वरेंगे बाप कहते हैं अपना दिल दरपंड देखो कोई भूत तो नहीं बैठा है भूतों को भगाते रहो ताकि भूतों का राज्य ही खतम हो जाएगा बाप तो बच्चों की सेवा में उपस्थित है वह तो विचित्र है कोई चित्र नहीं है दूसरे के ओर्गन्स द्वारा बाबा पढ़ाते हैं वास्तव में तो विचित्र सब आत्माई है फिर बाद में चित्र लेकर पाट बजाती है बाप कहते हैं मैं इस चित्र वैप्रकरती का आधार लेता हूँ माताओं को ज्यान कलश देता हूँ जब तुम बच्चे बाप को जान जाते हो तब ही वर्था मिलता है अच्छा मिठे मिठे सिखिल दे बच्चों प्रती मात पिता बाप दाद का याद प्यार और गुड मॉनिंग रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दाद को याद प्यार गुड मॉनिंग नमस्ते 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 जी धार नंग के लिए मुख्य सार है बाप को याद कर बाप की श्रीमत पर चल माया के श्राप से पूरा पूरा मुक्त होना है देह का भान छोड अशरीरी बनना है पुरानी दुनिया से ममत्व मिटा देना है वर्दान है अपनी उद्धारता द्वारा सर्व को अपने पन का अनुबव कराने वाले बाप समान सर्वन्शित्यागी भव सर्वन्शित्यागी वह है जिसका संकल्ब, स्वभाव, संसकार, नेचर बाप समान है जो बाप का स्वभाव वही आपका हो संसकार सदा बाप समान, सिन्ह, रहम, उदारता के हो जिसे ही बड़ी दिल कहते हैं बड़ी दिल अर्थार सर्व अपनापन अनुबव हो बड़ी दिल में तन मन धन संबंद में सफलता की बरकत होती है छोटी दिल वाले को मेहनत जादा सफलता कम होती है बड़ी दिल उदार दिल वाले ही बाप समान बनते हैं उन पर साइब राजी रहता है स्लोगन है परिपक्व बनने के लिए परिपक्व बनने के लिए परिक्षाओं को गुट साइन समझ हरशित रहो अच्छा आज का अव्यक्त इशारा है अभी मनसा की क्वालिटी को बढ़ाओ तो क्वालिटी वाली आत्माई समीप आएंगी इसमें डबल सेवा है स्वा की भी और दूसरों की भी स्वा के लिए अलग महनत नहीं करनी पड़ेगी प्रालब्द प्राप्त है ऐसे इस्तिती अनुभव होगी इस समय की स्रेश्ट प्रालब्द है सदा स्वयम सर्व प्राप्तियों से संपन रहना और संपन बनाना अच्छा ओम शान्ति